नमस्ति दोस्तों पहला वीडियो में हम आपका सागती है हम इस वीडियो में ओकिनाव एलेक्ट्र स्कूटर रेटजी की एक स्पीड टैस्ट रुवियू करता है इस ओकिनाव एलेक्ट्र स्कूटर की डीटेल्ड वीडियो रुवियू आपको इस वीडियो के डिस्क्रिशन मिलते है इस विडिया में हम इस औकिनेव सक tread Course की Maximum Speed Check करने के चलते है में एक्षानमी स्पोर्ट कांड्रोल करने के लिए बटन देख सकते है हम इस विडिया में Fast Economy Mode में Speed test करने के चलते है इस economy mode में full charge करने के बाद हमको 80 to 90 km ट्रावल कर सकते है इस electric scooter में 60 volt 24 ampere VRLA बैटरी यूज़ करते है दाट मेंज LED आशिट बैटरी इस बैटरी 4 to 6 hour में full charge होगा इस electric scooter में हमको economy mode में maximum 35 km per hour में चल सकते है इस economy mode में हमको mileage मिल सकते है लेकिन performance तोड़ा कम है इस electric scooter को दोवी विल में drum brake यूज़ करता है इस brake में electronic assistant braking system with regenerative energy होते है इस economy mode में हमको 35 km per hour में जा सकते है इस economy mode का speed test करने के बाद हमको sports mode में maximum speed check करने के चलते है इस sports mode में हमको better performance मिलते है इस electric scooter का better performance के लिए इस scooter में 800W BLDC motor यूज़ करते है इस electric scooter में 1000W BLDC motor यूज़ करते है इस price electric scooter का details आपको इस वीडियो के description box में मिलते है उकिनावल एक्ट स्कूटर रिडिज नाम में टॉटल त्री वेरियंट मारकत में इंडिडियोश करते है फस्ट वन इस रिडिज 30, सेकंड रिडिज और लास्ट वन इस रिडिज प्लस इस रिडिज प्लस में lithium-ion battery यूज़ करते है इस lithium-ion battery within 1 hour में full charge होगा हम को इस ओकिन आव एक्ट्र कुटर रिडिज में माक्स में 56 किलेमेटर पर हवर में चल सकते हैं इस स्पोर्स मोड में हम को बेटर पर्फॉमेंस मिलती है लेकिन माईलेज कम होने का चैन्स बहुतादिक होते हैं आपको इस रिट्ज एलेक्ट्र स्कूटर की वीडियो पसंद आयो तो लाइक कीजिए आपको इस पहला वीडियो चानल में फर्स्ट आया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद